नमस्कार दोस्तों, good morning, good afternoon and good evening. स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हमारा फर्स्ट टॉपिक है जिसकी शुरुआत हम करने जा रहे हैं, that is number system. Number system most important topic है। आप कोई भी एग्जाम देख लीजिए, चाहे वो टीचिंग का एग्जाम हो, बैंकिंग का एग्जाम हो, एस एस सी का एग्जाम हो, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, डी आर डी ओ हो, D F C C I L हो, रेलवे का एग्जाम हो, हर जगह Number System पूछा ही जाता है। Nine, tenth, eleven, twelfth number system से ही शुरुआत होती है। तो Number System, नंबर्स के बारे में जानना हमें बहुत ज़रूरी है। अभी आगे हम पढ़ेंगे सेट थ्योरी, तो वहाँ पर हमें इसके बहुत ज़रूरत पड़ेगी। एटलीस्ट हमें पता होना चाहिए कि नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, होल नंबर्स क्या होते हैं, फ्रैक्शन क्या होता है, डेसिमल क्या होता है, रेशनल नंबर फ्रैक्शन में क्या डिफरेंस होता है, इररेशनल नंबर्स क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर्स क्या होते हैं, इमेजिनरी नंबर्स क्या होते हैं। ये सारा का सारा जो ये पूरा सिस्टम है आज ये हम समझ लेंगे। और आप यकीन मानिए इसके बाद आपको ना तो इस चैप्टर से डर लगेगा, ना ही इस चैप्टर में किसी तरह का कंफ्यूजन होगा। डर लगने वाली तो बात ही नहीं है, लेकिन हाँ कंफ्यूजन बहुत होता है, समझ नहीं आता है कि फ्रैक्शन क्या हो गया, रेशनल क्या होगा। कहीं पर ट्वेंटी टू बाई सेवन को रेशनल बोल देते हैं, कहीं पर पाई को इरेशनल बोल देते हैं, समझ में नहीं आता है क्या है। तो ये सारा कंफ्यूजन आज यहाँ पर आपका दूर होने वाला है। चलिए शुरुआत करते हैं फर्स्ट चैप्टर से, that is number system. तो देखिए Number System होता क्या है, Number System बेसिकली है क्या। Number System नंबर्स को लिखने का एक तरीका है, नंबर्स को एक्सप्रेस करने का एक तरीका है, जिसे हम क्या बोलते हैं, Number System. Number System को और क्या बोला जाता है, Number System को और बोला जाता है आपका रियल नंबर्स। Number System को क्या बोला जाता है, रियल नंबर्स। एक चीज़ यहाँ पर जो ध्यान रखने वाली है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि जितने भी यहाँ पर हम सिंबल्स यूज़ करेंगे, ये सारे के सारे सिंबल्स आपको याद होने चाहिए, आपको पता होने चाहिए, क्योंकि आगे एग्जाम में जब भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे सेट थ्योरी से अगर कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो सिंबल्स में पूछे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि किस नंबर को किस सिंबल से डिनोट किया जाता है। तो जैसे कि रियल नंबर्स को हम आर से डिनोट करते हैं, ध्यान रखिएगा, रियल नंबर्स को हम आर से डिनोट करते हैं। रियल नंबर बोलिए या Number System बोलिए, एक ही चीज़ है। रियल नंबर्स के दो टाइप होते हैं, one is rational number and another is irrational number. Rational number को डिनोट किया जाता है क्यू से। इररेशनल नंबर का कोई स्पेसिफिक सिंबल नहीं है, कहीं कहीं एफ लिख देते हैं, कहीं कहीं पी लिख देते हैं, बट कोई स्पेसिफिक सिंबल नहीं है। लेकिन अगर पूछा जाए, अगर हमको इररेशनल नंबर्स को सिंबल्स में लिखना हो तो हम कैसे लिखेंगे? सिंपल सा है, रियल नंबर्स में से अगर आप रेशनल नंबर्स को सब्ट्रैक्ट कर दें, मतलब कि रियल नंबर्स में से जो कि है आर में से रेशनल नंबर को सब्ट्रैक्ट कर दें, रेशनल नंबर को सब्ट्रैक्ट कर दे, तो जो बचेगा, जितना भी पार्ट बचेगा वो क्या होगा, वो पूरा का पूरा हमारा आ जाएगा इररेशनल नंबर। तो ये ध्यान रखिएगा, इररेशनल नंबर को ऐसे भी लिखा जाता है, ठीक है। अब देखिए रेशनल नंबर्स और इररेशनल नंबर्स में क्या डिफरेंस होता है। रेशनल नंबर को P by Q के फॉर्म में लिखा जा सकता है। इररेशनल नंबर को P by Q के फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है। ठीक है, सिंपल है। रैशनल नंबर को P by Q के फॉर्म में लिखा जा सकता है और इररेशनल नंबर को P by Q के फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता। ये अभी आपके सामने जो स्क्रीन पर दिख रहा है ये सिर्फ एक समरी है, अभी आगे हम पूरा डिटेल में पढ़ेंगे ताकि स्टार्टिंग में आपको यहीं पर जितने भी आपके डाउट हैं वो यहीं पर क्लियर हो जाए। इसके बाद आगे पूरा हम डिटेल में पढ़ेंगे। अब देखिए जो रैशनल नंबर होते हैं इसके अलग अलग टाइप होते हैं। रैशनल नंबर्स कौन कौन से होते हैं, जैसे कि हमारा नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर क्या क्या होते हैं, वन टू थ्री से लेके इनफाइनाइट तक। इसके बाद आता है हमारा होल नंबर्स। अगर जीरो इंक्लूड कर दिया जाए नेचुरल नंबर में तो वो होल नंबर्स हो जाते हैं। फिर आता है हमारा इंटीजर्स। अब इंटीजर आप बोलेंगे क्या होता है, इंटीजर क्या होता है, जो नेचुरल नंबर्स होते हैं, positive natural numbers, negative natural numbers और प्लस जीरो, वो पूरा क्या बन जाता है, वो पूरा हमारा बन जाता है इंटीजर। फ्रैक्शन क्या होते हैं, फ्रैक्शन भी सेम वही चीज़ है, पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं फ्रैक्शन। अब आप यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछेंगे कि फ्रैक्शन और रैशनल नंबर में क्या डिफरेंस है। जब दोनों पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं तो दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या दोनों सेम है या दोनों अलग अलग है। थोड़ा सा आप सोचिएगा, बाकी आगे अभी हम आपको डिटेल में बताएंगे। और इसके बाद आता है हमारा डेसिमल्स। डेसिमल्स आपको पता ही है, zero point nine, zero point one, zero point two, point अगर हटा देते हैं तो डिनोमिनेटर में क्या लग जाता है, दस लग जाता है। तो वो क्या हो जाता है, पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, इसलिए उसको भी हम क्या बोलते हैं, रैशनल नंबर। अब देखिए इररेशनल नंबर्स की बात करते हैं। इररेशनल नंबर में आप यहाँ पर देखिए root two, root three, root five, root eleven, root twenty one, इसके अलावा पाई। अब देखिए पाई की value twenty two by seven is equal to pi, आपने ऐसा पढ़ा होगा, ऐसा नहीं होता, ये गलत है। Twenty two by seven is always greater than pi, twenty two by seven is always greater than pi, हमेशा ज़्यादा होता है किससे, पाई से। अब देखिए ट्वेंटी टू बाई सेवन एक रैशनल नंबर है और पाई जो है वो एक इररेशनल नंबर है। पाई क्या है, इररेशनल नंबर, और twenty two by seven rational number. ऐसा क्यों है, अभी आगे हम आपको बताएंगे। यूलर्स नंबर ये आप देख सकते हैं, गोल्डन रेशियो फाइव, ये सब क्या है, ये सब इररेशनल नंबर्स के एग्जाम्पल हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया p by Q के फॉर्म में नहीं लिखे जा सकते हैं, q zero के बराबर नहीं होना चाहिए, ये सारे के सारे क्या होते हैं हमारे, ये इररेशनल नंबर्स होते हैं। अब देखिए नेचुरल नंबर्स की अगर हम बात करें तो नेचुरल नंबर्स के भी कई टाइप होते हैं। प्राइम नंबर्स होते हैं, कंपोजिट नंबर्स होते हैं, ऑड नंबर होते हैं, इवन नंबर होते हैं। ये सारे के सारे जो टाइप्स हैं ये किसके अंदर आते हैं, नेचुरल नंबर्स के अंदर। अब एक एक करके हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे, एक एक करके समझेंगे कौन से नंबर्स क्या क्या होते हैं और जितने भी हमारे कंफ्यूजन है सब आपके दूर हो जाएंगे। चलिए देखते हैं रैशनल नंबर्स आखिर क्या होते हैं। Rational numbers can be written in the form of p by q where p and q are integers. ध्यान रखिएगा, where p and q are integers and q is not equal to zero. ठीक है, p by Q के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं। P and Q क्या होने चाहिए आपके, ये ध्यान रखिएगा, p and q are integers.
अब देखिए यहाँ पर मैंने आपसे पूछा था थोड़ी देर पहले difference between fractions and rational numbers, तो आपको यहाँ पर हम बता देते हैं फ्रैक्शन जो होते हैं ये भी पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं, लेकिन जो फ्रैक्शन है ये यहाँ पर पी और क्यू क्या होने चाहिए, होल नंबर्स। मतलब अभी हम आपको समझा देते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर आप एक एग्जाम्पल देखिए, माइनस थ्री बाई फोर, ठीक है, minus three by four comma minus seven by three, ये क्या है, निगेटिव है नंबर, नंबर क्या है, निगेटिव है, तो ये क्या है, ये रैशनल नंबर है। रैशनल नंबर पॉजिटिव भी हो सकते हैं, निगेटिव भी हो सकते हैं, लेकिन जो फ्रैक्शन होगा वो ऑलवेज पॉजिटिव होगा। फ्रैक्शन जो होगा ऑलवेज पॉजिटिव होगा, बस दोनों में यही डिफरेंस है। बात समझ में आ गई? क्योंकि P और Q जो है यहाँ पर होल नंबर्स होने चाहिए। होल नंबर्स मतलब क्या होता है, zero one two three infinite तक लेकर ये सारे होल नंबर्स होते हैं। मतलब क्या है, यहाँ पर कोई भी निगेटिव नंबर नहीं होना चाहिए। मतलब सिंपल है, फ्रैक्शन जो है वो निगेटिव नहीं हो सकता है और रेशनल नंबर्स जो है वो निगेटिव भी हो सकते हैं। बात समझ में आ गई सिंपल। इसका मतलब क्या हुआ, जो फ्रैक्शन है वो हमारा रेशनल नंबर्स का ही पार्ट है। फ्रैक्शन मतलब कि सारी पॉजिटिव वैल्यूज, ठीक है, फ्रैक्शन ऑलवेज पॉजिटिव होगा और रेशनल नंबर्स में से रेशनल नंबर में क्या निगेटिव भी होगा प्लस भी होगा। इसका मतलब एक चीज आपको समझ में आई, ये क्या है, ये है फ्रैक्शन, ठीक है, और ये क्या है, ये है रेशनल नंबर्स या जिसे हम बोल सकते हैं क्यू, ठीक है। इसका मतलब एक चीज समझ में आई, जितने भी फ्रैक्शन हैं वो हमारे रैशनल नंबर्स हो सकते हैं। जितने भी फ्रैक्शंस हैं, all fractions can be rational numbers, important है, ध्यान रखिएगा। All fractions can be rational numbers, लेकिन सारे रैशनल नंबर्स फ्रैक्शन नहीं हो सकते। बात समझ में आ गई क्लियर? क्यों नहीं हो सकते भाई? क्योंकि देखो ना, यहाँ पर नेगेटिव भी है पॉजिटिव भी है, यहाँ पर सिर्फ पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव वाला जो पार्ट है वो इसका तो हो सकता है, लेकिन पॉजिटिव नेगेटिव इसका पार्ट नहीं हो सकता है। क्लियर समझ में आ गया? यही डिफरेंस होता है किसमें, फ्रैक्शन में और आपका फ्रैक्शन में और आपका रैशनल नंबर में। बात समझ में आ गई क्लियर आपको? नहीं तो मैं फिर से बता दूं, बहुत सिंपल है, सिंपल आप ध्यान रख लीजिए। फ्रैक्शन जो है कभी भी निगेटिव नहीं होता है, पॉजिटिव होता है। फ्रैक्शन ऑलवेज पॉजिटिव होता है, बस आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखिए रियल नंबर जो सॉरी जो रेशनल नंबर्स होते हैं जिसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, दो तरह के होते हैं। पहला टर्मिनेटिंग, दूसरा non terminating but repeating. Terminating मतलब कि नंबर खत्म हो गया। जैसे देखिए सेवन बाई एट, इसको क्या लिखा गया है, सेवन बाई एट को डिवाइड करेंगे क्या आएगा, zero point eight seven five. इसके आगे नंबर खत्म हो गया। ये क्या है, ये एक हमारा रैशनल नंबर है जिसे क्यू से डिनोट किया जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, अगर यही number non terminating non terminating और नॉन रिपीटिंग होगा, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग होगा, तो वो क्या हो जाएगा? नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, वो हो जाएगा हमारा इररेशनल नंबर। ठीक है, तो रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर में एक डिफरेंस ये भी है कि जो इरेशनल नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं? नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं, नॉन रिपीटिंग होते हैं। लेकिन रैशनल नंबर्स नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं बट रिपीटिंग होते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने है ट्वेंटी टू बाई सेवन, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, ट्वेंटी टू बाई सेवन। इसको अगर हम डिवाइड करते हैं तो वैल्यू आती है three point one four two eight five seven. इसके बाद देखिए ये नंबर वापस से रिपीट होता है one four two eight five seven. आप देख रहे हैं ये रिपीट हो रहा है। नॉन टर्मिनेटिंग मतलब नंबर टर्मिनेट नहीं हो रहा, नंबर खत्म नहीं हो रहा, लेकिन रिपीट हो रहा है बार बार one four two eight five seven. इसके बाद फिर यही नंबर आ जाएगा one four two eight five seven. बात समझ में आ गई? सिंपल है, बहुत ही सिंपल तरीका है जानने का रैशनल नंबर्स क्या क्या होते हैं। टर्मिनेटिंग जहां पर नंबर खत्म हो गया, जैसे एग्जांपल दिया सेवन बाई एट, नंबर खत्म हो गया, that is rational number. इसके बाद twenty two by seven, three point one four two eight five seven, one four two eight five seven, one four two eight five seven, ये बार बार रिपीट हो रहा है, तो रिपीट हो रहा है लेकिन नॉन टर्मिनेटिंग है, मतलब नंबर खत्म नहीं हो रहा। तो this is known as rational numbers. आगे बात करते हैं इररेशनल नंबर्स की। इररेशनल नंबर्स में आप आ जाते हैं, जैसे मैंने आपको पीछे अभी बताया था यहाँ पर पाई में और ट्वेंटी टू बाई सेवन में क्या डिफरेंस है। देखिए ये देखिए पाई इररेशनल नंबर क्यों है और twenty two by seven rational number क्यों है। ट्वेंटी टू बाई सेवन की अभी हमने वैल्यू यहाँ पर लिखी one four two eight five seven, इसके बाद one four two eight five seven, यही वैल्यू लिखी ना। और यहाँ पर देखिए पाई की वैल्यू क्या है three point one four one five nine two six. Number non terminating तो है, नंबर खत्म नहीं हो रहा है, लेकिन नॉन रिपीटिंग भी है, मतलब कि नंबर रिपीट नहीं हो रहा है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे थे जो ट्वेंटी टू बाई सेवन की वैल्यू थी, यहाँ पर आप देख रहे थे नंबर रिपीट हो रहा था, ये रैशनल नंबर था क्योंकि नंबर बार बार रिपीट हो रहा था। लेकिन आप यहाँ पर देखिए पाई में जो है, पाई की वैल्यू क्या होती है three point one four one five nine two six five three five eight nine seven nine, बार बार ये नंबर क्या हो रहा है, नंबर रिपीट नहीं हो रहे हैं, अलग अलग नंबर आ रहे हैं और ये नंबर खत्म नहीं हो रहा है, सिलसिला चलता ही जा रहा है। So this is known as irrational number. इसलिए आज से ये याद रखिएगा twenty two by seven is a rational number and pi is an irrational number. समझ में आ गया आपको? चलिए आगे बात करते हैं इररेशनल नंबर्स की। इररेशनल नंबर्स को हम p by Q के फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं। P and Q integers होने चाहिए and q is not equal to zero. और ये क्या होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं, नॉन रिपीटिंग होते हैं। समझ में आ गया आपको? इररेशनल नंबर्स नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं, नॉन रिपीटिंग होते हैं। मान लीजिए कोई भी नंबर मान लीजिए suppose three point seven one four eight seven six five two one nine eight seven six two three four one, कुछ भी नंबर आप ले लीजिए। आप देखिए इसको, कोई नंबर रिपीट हो रहा है क्या?
कोई पूरा एक पैटर्न कुछ रिपीट हो रहा है क्या? एक पूरा आपको लग रहा है कोई एक पैटर्न बार बार रिपीट हो रहा है, बार बार रिपीट हो रहा है, ऐसा हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है। लेकिन नंबर क्या है? नंबर नॉन टर्मिनेटिंग, खत्म ही नहीं हो रहा, जहां तक चाहे वहां तक लिखते चले जा रहे हैं। जैसे आप पाई है, पाई का भी जैसे एग्जाम्पल दिया, नंबर खत्म ही नहीं हो रहा, नॉन टर्मिनेटिंग मतलब कि टर्मिनेट नहीं हो रहा, खत्म नहीं हो रहा है नंबर। और क्या है? नॉन रिपीटिंग, कोई नंबर रिपीट नहीं हो रहा है। That is known as irrational numbers. I hope आपको रेशनल नंबर्स और इररेशनल नंबर्स में जो डिफरेंस है वो समझ में आ गया होगा। फ्रैक्शन में और रेशनल नंबर में जो डिफरेंस है वो भी आपको समझ में आ गया होगा। ये आपके सामने एग्जाम्पल्स हैं, root two, root three, root five, root eleven, root twenty one, pi, Euler's number और गोल्डन रेशियो, ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं किसके? इररेशनल नंबर को। तो आज से आपको क्या याद रखना है, ट्वेंटी टू बाई सेवन क्या है? Rational number and pi is an irrational number. ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं, एक एक करके रेशनल नंबर्स के पार्ट हैं उनको समझते हैं। Natural numbers, what is natural number? Natural numbers क्या होते हैं? अरे भाई, जिन नंबर्स की शुरुआत वन से लेके होती है और इन्फिनिटी तक जो नंबर्स होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? उन्हें हम बोलते हैं natural numbers. Example one two three four five six seven eight nine, बताने की जरूरत नहीं है। स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर, सबसे छोटा नेचुरल नंबर क्या है? That is one. Largest natural number, largest natural number क्या है? नहीं पता है, इन्फिनिटी तक है। ठीक है, आगे आ जाते हैं होल नंबर्स। होल नंबर्स क्या होते हैं? The collection of all natural numbers including zero, जिसमें जीरो भी इंक्लूड हो जाता है। नेचुरल नंबर्स प्लस जीरो, वो सारे के सारे नंबर्स क्या हो जाते हैं? Whole number. Zero one two three four five six seven eight nine. अगर हम बात करें स्मॉलेस्ट होल नंबर की तो सबसे छोटा होल नंबर है जीरो। लार्जेस्ट होल नंबर नहीं पता है। ठीक है, लार्जेस्ट होल नंबर आप इन्फिनिटी लिख सकते हैं, लेकिन it is not a number, ये हमें नहीं पता है। स्मॉलेस्ट होल नंबर की बात करें तो वो क्या है? वो है जीरो। अब बात करते हैं इंटीजर्स की। देखिए इंटीजर्स क्या होते हैं? The collection of all positive and negative natural numbers including zero. Integers मतलब कि क्या है? जो भी हमारे होल नंबर्स हैं, होल नंबर्स जितने हैं क्या होते हैं? Zero one two three, zero से स्टार्ट होता है, zero one two three four five six seven eight nine up to infinity. उसी का नेगेटिव नंबर्स भी ले लीजिए तो वो पूरा आप कंबाइन कर दीजिए तो वो क्या बन जाता है हमारा इंटीजर्स। मतलब कि पॉजिटिव नंबर्स भी, नेगेटिव नंबर्स भी और जीरो भी। अब यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको बताना चाहूँगा जीरो के बारे में। जीरो ना तो पॉजिटिव इंटीजर है, ना तो पॉजिटिव इंटीजर है और ना ही नेगेटिव इंटीजर है। Zero is not a positive integer, not a negative integer. Zero is simply an integer, जिसे हम बोल सकते हैं नॉन पॉजिटिव इंटीजर या नॉन नेगेटिव इंटीजर। ठीक है, अगर आपसे कोई पूछेगा पॉजिटिव इंटीजर बताइए कौन कौन से होते हैं, तो उसमें जीरो मत लिखिएगा, जीरो पॉजिटिव इंटीजर नहीं होता है और जीरो नेगेटिव इंटीजर भी नहीं होता है। जीरो को हम सिंपल मानते हैं इंटीजर है। अगर आपसे पूछेगा नॉन पॉजिटिव इंटीजर्स लिख दीजिए, तब आप वहां पर जीरो इंक्लूड कर देंगे। अगर आपसे बोलेगा नॉन नेगेटिव इंटीजर्स लिख दीजिए, नॉन नेगेटिव इंटीजर्स का मतलब क्या हुआ?
नॉन नेगेटिव इंटीजर्स, तब आप वहाँ पर जीरो इंक्लूड कर देंगे। इसीलिए मैंने आपके सामने एग्जाम्पल लिख दिया ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो याद रखिएगा जीरो ना तो पॉजिटिव इंटीजर है ना ही निगेटिव इंटीजर है। जीरो अगर हम बोलेंगे नॉन पॉजिटिव इंटीजर तब हम उसे जीरो बोल सकते हैं, नॉन नेगेटिव इंटीजर उसे हम जीरो बोल सकते हैं। <clears throat> जैसे देखिए ये आपके सामने इंटीजर्स के एग्जाम्पल हैं, आपको सबको पता होगा इंटीजर्स क्या होते हैं, zero one two three four five, और इसके अलावा नेगेटिव में जो भी वैल्यू है वो सारे के सारे इंटीजर्स होते हैं। Positive integers one two three four, non negative integers. मैंने बोला आपसे, अगर आपसे बोलेगा नॉन नेगेटिव इंटीजर्स तो वहां पर आपको जीरो इंक्लूड करना होगा, because zero is a non negative integer and non positive integer. तो जीरो क्या है, नॉन नेगेटिव इंटीजर है और zero non positive integer. Even integers ये आपको सबको पता ही है, टू फिफ्टी सिक्स। अब ये नेगेटिव में है तो minus sixteen, minus eighteen, minus four, minus six, ये सब सारे इवन इंटीजर्स हैं। Odd integers minus five, minus three, one, three, five, seven, nine, ऐसे करके ये सारे के सारे इंटीजर्स हो गए। अब बात करते हैं फ्रैक्शंस की। फ्रैक्शंस जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, it can be written in the form of p by q where p and q are whole numbers and q is not equal to zero. तो फ्रैक्शंस हमेशा याद रखिएगा p और q के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं और हमेशा फ्रैक्शंस जो होते हैं पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। P and Q are whole numbers, P और Q whole number हो सकते हैं, ध्यान रखिएगा। बात समझ में आ गई। फ्रैक्शन पूरा अभी हम इसके पहले डिस्कस कर चुके हैं। फ्रैक्शन I hope आपको समझ में आ गया होगा। फ्रैक्शन और रैशनल नंबर्स में क्या डिफरेंस है ये भी आपको समझ में आ गया होगा। ये एग्जाम्पल्स हैं one by two, three by eight, twenty two by seven. Decimal, अब देखिए कोई भी एक ऐसा नंबर जिसमें एक डेसिमल पॉइंट होता है उसे हम बोलते हैं डेसिमल नंबर, ठीक। जैसे कि two point three, three point seven, seven point four, nine point one, ये सारे के सारे क्या हैं, डेसिमल नंबर्स हैं। और इनको रेशनल नंबर्स क्यों बोला जाता है, क्योंकि p by Q के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं, सिंपल। जैसे मान लीजिए सपोज ये नंबर है थ्री पॉइंट फाइव, इसको आप क्या करेंगे, डेसिमल वैल्यू हटाएंगे, दस लिखेंगे, फाइव से यहाँ पर डिवाइड हो जाएगा सेवन बाई टू, ये क्या हो गया seven by two. It is also known as a rational number. P by Q के फॉर्म में लिखा गया है, इसलिए जितने भी डेसिमल्स होते हैं सारे के सारे हमारे क्या होते हैं, रैशनल नंबर्स होते हैं। अब हम बात करेंगे कुछ नेचुरल नंबर्स के जो अलग अलग टाइप होते हैं उनके बारे में। जैसे कि मैंने आपको बताया नेचुरल नंबर्स को हम एन से डिनोट करते हैं, नेचुरल नंबर्स को एन से लिखा जाता है, ठीक है। अब अगर हमें बात करनी हो तो हम यहाँ पर क्या क्या बात करेंगे, नेचुरल नंबर्स क्या क्या नंबर्स होते हैं यहाँ पर देखिए, इसके टाइप कौन कौन से होते हैं, prime numbers, composite numbers, composite numbers, इवन नंबर और ऑड नंबर। ठीक है, अब यहाँ पर हम इनके एग्जाम्पल से आपको समझा देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये सारे के सारे नेचुरल नंबर्स के ही पार्ट हैं, नेचुरल नंबर्स के ही टाइप हैं, कंफ्यूज मत होइएगा। नेचुरल नंबर्स को एन से डिनोट किया जाता है। अब देखिए प्राइम नंबर क्या होते हैं, कंपोजिट नंबर्स क्या होते हैं, नेचुरल इवन नंबर्स क्या होते हैं और ऑड नंबर्स क्या होते हैं। देखिए प्राइम नंबर सिंपल, जिसके दो फैक्टर्स हों, या हम बोल सकते हैं कि दो नंबर्स का प्रोडक्ट अगर कुछ होगा तो वो प्राइम नंबर होगा। जैसे सपोज टू, टू को हम क्या लिख सकते हैं, वन इंटू टू, ठीक है, थ्री, वन इंटू थ्री, ये सारे के सारे क्या हैं, प्राइम नंबर्स हैं। Five, one into five, seven, one into seven. अब यहाँ पर आ जाते हैं कंपोजिट नंबर्स। अब देखिए इन दोनों में क्या डिफरेंस है। देखिए पता सबको होता है, लेकिन जो डिफरेंस होता है वो जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि वहीं पर कंफ्यूजन क्रिएट होता है। जैसे फ्रैक्शन और डेसिमल में, सॉरी फ्रैक्शन और रेशनल नंबर में क्या डिफरेंस पता सबको, आपको पता होगा फ्रैक्शन क्या होता है, आपको भी पता होगा रेशनल नंबर क्या होगा, लेकिन जब तक आप डिफरेंस के बारे में नहीं पढ़ेंगे तब तक आपका कंफ्यूजन दूर नहीं होगा। सेम ऐसे ही यहाँ पर है prime number, composite numbers. Prime number क्या होते हैं, कंपोजिट नंबर्स क्या होते हैं, क्या दोनों में डिफरेंस होता है। कंपोजिट नंबर्स जिनको हम बोल सकते हैं जिनके फैक्टर्स दो या दो से ज़्यादा हो सकते हैं, या हम बोल सकते हैं जिनका तीन नंबर्स का प्रोडक्ट जो होगा वो क्या होगा, कंपोजिट नंबर्स। जैसे सपोज एग्जाम्पल लेते हैं, सबसे छोटा कंपोजिट नंबर है फोर, इसको हम क्या लिख सकते हैं, one into two into two. आप देख रहे हैं यहाँ पर कितने नंबर्स हैं, तीन नंबर्स हैं। ऐसे ही अगर हम फाइव की बात करें तो क्या ये कंपोजिट नंबर होगा, नहीं होगा। सिक्स की बात करें so that is composite number, one into two into three, तीन नंबर्स का प्रोडक्ट, तीन नंबर्स का प्रोडक्ट, दो से ज़्यादा नंबर्स जहां यूज होंगे वो सारे के सारे क्या होंगे, कंपोजिट नंबर्स। फोर सिक्स, इसके बाद बात करें एट की, तो एट क्या हो जाएगा, तीन नंबर्स का प्रयोग हुआ है, तीन नंबर्स का प्रोडक्ट हुआ है two into two into two, आठ क्या है आपका कंपोजिट नंबर है। तो अगर हम बात करें smallest composite number, smallest composite number है आपका four. Smallest prime number, smallest prime number क्या होगा, एक मिनट सोचिए और बताइए। Smallest prime number is two, one is not a prime number, ध्यान रखिएगा वन एक प्राइम नंबर नहीं है। क्यों? क्योंकि क्या बोला जाता है, प्राइम नंबर क्या होते हैं, जिसके दो फैक्टर्स होने चाहिए। प्राइम नंबर वन की अगर हम अगर हम वन की बात करें तो वन का सिर्फ एक ही अपना खुद का नंबर है, एक ही अपना खुद का नंबर है। One is not a prime number, ये याद कर लीजिएगा, one is not a prime number. Simple M C Q में ये मुझे मालूम है टू थाउजेंड नाइनटीन या ट्वेंटी में आपका डी आर डी ओ में एक ये क्वेश्चन पूछा गया था, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, चार ऑप्शन दिए गए थे, वहां पर पूछा गया था इनमें से कौन सा प्राइम नंबर नहीं है। वन ऑप्शन दिया गया था, एट दिया गया था, थ्री दिया गया था, और वहां पर दो आप टिक कर सकते थे। वन था, एट था, थ्री था और I think शायद एक और था, सेवन था शायद। तो आपको बताना था इसमें से कौन सा प्राइम नंबर नहीं है। सब लोग एट टिक करके आए थे, सब लोग एट टिक करके आए थे। वहाँ पर वन भी होगा और एट भी होगा, दोनों होंगे। तो आपको समझ में आ गया, प्राइम नंबर वन जो है वो प्राइम नंबर नहीं है, याद रखिएगा, one is not a prime number. आगे बात करते हैं इवन नंबर्स। इवन नंबर्स की हम बात करें तो आपको पता ही होगा two four six eight ten, ये सारे के सारे इवन नंबर्स हैं। ऑड नंबर्स की बात करें one three five seven nine eleven, ये सारे के सारे ऑड नंबर्स हैं। ध्यान रखिएगा one is not a prime number. सबसे छोटा प्राइम नंबर है वो है दो, और सबसे छोटा कंपोजिट नंबर है वो है आपका फोर। ठीक है, ऑड नंबर्स मैंने अभी आपको बता दिया, इवन नंबर्स बता दिया। In general form every even number can be written in the form of two n. Obvious है, जो दो से डिवाइड हो जाएगा वो हमारा इवन नंबर है, तो उसको हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं टू एन के फॉर्म में। और अगर हम बात करें ऑड नंबर की, तो ऑड नंबर को हम टू एन माइनस वन और टू एन प्लस वन दोनों ही फॉर्म में लिख सकते हैं। ठीक है, आगे आ जाते हैं, बात करते हैं इमेजिनरी नंबर्स। अब देखिए मैंने अभी आपको क्या पढ़ाया, जस्ट अभी थोड़ी देर पहले आपको क्या पढ़ाया, पूरा का पूरा रियल नंबर्स मैंने बताया। रियल नंबर्स के दो टाइप होते हैं, रैशनल नंबर और इररेशनल नंबर। अब देखिए रियल नंबर्स और इमेजिनरी नंबर्स अगर हमारे दोनों मिल जाएंगे तो क्या बन जाएगा, complex number. Real numbers plus imaginary numbers मिलके क्या बनाते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर। रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर, इमेजिनरी नंबर को हम डिनोट किससे करते हैं, इसको लिखा कैसे जाता है, आई से। जैसे सपोज एक एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल दिया गया है फाइव आई, ठीक है, तो फाइव क्या है हमारा, एक रियल नंबर है, आई क्या है, एक हमारा इमेजिनरी नंबर है। या हम इसे ऐसे भी मान लीजिए लिख सकते हैं टू प्लस थ्री आई, तो ये क्या है हमारा, ये एक रियल नंबर है two, this is real number two, और ये जो थ्री आई है ये पूरा का पूरा हमारा क्या है, इमेजिनरी नंबर है। ठीक है, तो अगर जब ये दोनों नंबर मिल जाते हैं, real number plus imaginary number, तो ये हमारा क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। अब इमेजिनरी नंबर के कुछ रूल्स हैं, सिंपल फॉर्मूले हैं, आप बस इनको पढ़ लीजिए और कुछ भी नहीं है। सिंपल इमेजिनरी नंबर्स क्या होता है, इसकी क्या वैल्यू होती है, बस आपको इतना पता होना चाहिए। इमेजिनरी नंबर्स देखिए, आई की वैल्यू क्या होती है, minus under root of minus one, square root of minus one, I square minus one, I cube minus one, I की पावर फोर प्लस वन। ये बहुत बेसिक है, आप सबको पता होगा। देखिए अब आई क्यूब है, आई क्यूब को क्या लिख सकते हो भाई, I square into I, I square की वैल्यू कितनी है, माइनस वन, तो माइनस वन इंटू आई कितना हो जाएगा, माइनस आई। तो यही तो लिखा गया, I cube is equal to minus I. I की पावर फोर, इसको हम क्या लिख सकते हैं, I square into I square. I square की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन, और आपका ये भी sorry minus one, minus one into minus one one, और यही यहाँ पर लिखा गया है, आप देख सकते हैं। ठीक है, आई देखिए फिर से बता देता हूँ आपको, अगर आपको थोड़ा बहुत भी कंफ्यूजन हो रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ। कॉम्प्लेक्स नंबर्स क्या होते हैं? रियल नंबर्स, और अगर हम real numbers plus imaginary numbers को ऐड कर दें, दोनों को मिला दें, तो क्या बन जाता है हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर। रियल नंबर्स क्या होते हैं अभी आपको बता दिया है। इमेजिनरी नंबर्स क्या होते हैं? जिसके साथ में आई लगा होता है। आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है? I square is equal to minus one. I की वैल्यू कितनी होती है? Square root of minus one. तो अब यहाँ से बस ये दो वैल्यू आपको पता है, इससे आप सारी वैल्यू निकाल सकते हैं। आई की पावर थ्री, आई की पावर सेवन, आई की पावर नाइन, आई की पावर इलेवन, आई की पावर थर्टीन, कुछ भी हो, एक्सपोनेंट रूल अगर आपको पता है तो आप उससे आई की वैल्यू निकाल सकते हैं। नहीं पता है तो आगे अभी आगे आपको हम एक्सपोनेंट रूल भी रिवाइज करवा देंगे, ठीक है। अब ये एक जनरल फॉर्म में हमें लिखा जाता है, अगर कभी कभी पूछ लिया जाता है क्वेश्चन में तो ये जनरल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। सिंपल है, कुछ भी नहीं है, वही चीज़ है, बस इसको एक जनरल फॉर्म में लिख दिया गया है। आई की पावर फोर एन, इसको कैसे लिखा जाएगा? आई की power four n, n is natural number. यहाँ पर आप कोई भी नंबर लीजिए, फोर इंटू वन करेंगे, देखिए आई की पावर फोर का वैल्यू कितना है? Plus one. अब ये प्लस वन कैसे आया अभी बताया भाई, आई स्क्वायर की वैल्यू होती है minus one, I square into I square आप करोगे तो क्या आ जाएगा? वन आ जाएगा। यानी कि आई की पावर फोर की वैल्यू जो आई वो कितनी आई? वन। अब आई की power four n, n is a natural number, where n is natural number, कुछ भी हो सकता है natural number one two three four five, four के मल्टीपल में होगा, मतलब उसकी वैल्यू कितनी आएगी? ऑलवेज प्लस वन आएगी। आई की power four n minus one, आप कुछ भी रखोगे, यानी कि यहाँ पर मान लीजिए एन की जगह आपने टू रखा तो फोर इंटू टू कितना हो गया? Eight, eight minus one seven. I की power four n minus one, I to the power seven कितना आएगा? माइनस आई। बात समझ में आ गई, कितना आएगा? माइनस आई। आई की power four n minus two कितना आएगा? Minus one. Four n minus two, तो मान लीजिए अगर एन की जगह हम टू रखते हैं तो four into two minus two कितना हो गया ये? आई की पावर सिक्स। आई की पावर सिक्स की वैल्यू कितनी है? Minus one. तो एक जनरल फॉर्म है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, कभी भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब देखिए complex numbers, complex numbers are the combination of both real numbers and imaginary numbers. The complex number is of the standard form. ये कॉम्प्लेक्स नंबर का एक जनरल फॉर्म होता है, इसको लिखा जाता है ए प्लस बी आई के फॉर्म में, where a and b are real numbers, जो कि मैंने अभी आपको बताया ए और बी ये क्या है? रियल नंबर्स हैं, एंड I क्या है? इमेजिनरी नंबर है, ठीक है। ये मत करिएगा कि आप इसको आई से डिनोट कर दें, क्योंकि इंटीजर को कहीं कहीं आई से लिखा जाता है, जेड से भी डिनोट किया जाता है, आई से भी डिनोट किया जाता है। तो ये क्या है? इमेजिनरी नंबर है।
ठीक है, बात समझ में आ गई। I is an imaginary unit. देखिए ये रियल नंबर्स के एग्जाम्पल हैं, ये इमेजिनरी नंबर के एग्जाम्पल हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर की बात करें तो अगर रियल नंबर्स और कॉम्प्लेक्स नंबर को मिला दिया जाए तो क्या बन जाता है, imaginary sorry real numbers plus imaginary numbers को मिला दिया जाए तो क्या बन जाता है, कॉम्प्लेक्स नंबर। ठीक है, अब देख लीजिए यहाँ पर आपके सामने जो भी अब कुछ अभी तक हमने पढ़ा है उसका एक शॉर्ट में रिवीजन कर लेते हैं। Natural numbers one two three four, ये सारे इन्फिनिटी तक ये होते हैं natural numbers. Whole numbers zero भी इंक्लूड कर दिया जाए, zero one two three four infinity तक। प्राइम नंबर्स मैंने आपको बता दिया two three five seven, one is not a prime number. ठीक है, वन प्राइम नंबर नहीं है, याद रखिएगा। कंपोजिट नंबर्स अभी मैंने आपको बताया जिसके प्रोडक्ट के फैक्टर्स तीन या दो से ज़्यादा होने चाहिए, जैसे कि फोर को हम क्या लिख सकते हैं, one into two into two, सबसे छोटा कंपोजिट नंबर है फोर। ठीक है, होल नंबर्स हो गया, इंटीजर्स हो गया, हमने आपको बता दिया इंटीजर्स क्या होते हैं, जितने भी होल नंबर्स हैं वो तो रहते ही रहते हैं और उनका निगेटिव वैल्यू। ठीक है, तो minus four, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four, ये सारे के सारे हो गए इंटीजर्स। अब देखिए इंटीजर्स को जेड से डिनोट किया गया है, तो ध्यान रखिएगा कहीं कहीं इसको आई से भी डिनोट किया जाता है। प्राइम नंबर को देखिए पी से डिनोट किया गया है, नेचुरल नंबर्स को एन से डिनोट किया गया है, होल नंबर्स को डब्ल्यू से डिनोट किया गया है, रेशनल नंबर्स को क्यू से डिनोट किया गया है। आर जो है, जो मैंने अभी आपको पीछे बताया, रियल नंबर्स होता है, और आर में से अगर हम माइनस कर दें रेशनल नंबर, रियल नंबर, ये आर का मतलब रेशनल नंबर मत समझिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। रेशनल नंबर को डिनोट करते हैं क्यू से और रियल नंबर को डिनोट करते हैं आर से। तो रियल नंबर्स में से अगर हम रेशनल नंबर्स हटा दें तो क्या बन जाएगा हमारा, तो बन जाएगा इररेशनल नंबर, और इसको यहाँ पर एफ से डिनोट किया गया। कोई स्पेसिफिक सिंबल नहीं है, कहीं पी से डिनोट करते हैं, कहीं एफ से डिनोट करते हैं। आप पी से यहाँ पर आप देखिए प्राइम नंबर्स को डिनोट किया गया, यहाँ पर एफ से डिनोट किया गया, तो कोई स्पेसिफिक सिंबल नहीं है। रियल नंबर्स को आर से डिनोट किया जाता है, जिन्हें पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है। क्यू जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। कॉम्प्लेक्स नंबर्स मैंने आपको बता दिया, रियल नंबर्स और इमेजिनरी नंबर्स को मिला दिया जाए तो क्या बन जाता है, कॉम्प्लेक्स नंबर्स। अब ये आपके सामने एक फिगर है, फिगर के थ्रू आप क्लियरली समझ सकते हैं कि क्या है। देखिए ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है ये यहाँ पे बना हुआ है रियल नंबर्स का। रियल नंबर्स के अंदर क्या क्या आता है, रेशनल नंबर्स आते हैं, इंटीजर्स आते हैं, होल नंबर्स आते हैं, नेचुरल नंबर्स आते हैं, प्राइम नंबर्स आते हैं और इररेशनल नंबर्स भी आते हैं। अब देखिए ये यहाँ पर क्या बना हुआ है, इमेजिनरी नंबर। इमेजिनरी नंबर और रियल नंबर्स को मिला दिया जाए तो जो ये वाला आपका पार्ट है आप ये देख सकते हैं, ये क्या है, ये है हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर। अगर रियल नंबर्स और इमेजिनरी नंबर्स को मिला दिया जाए तो क्या बन जाता है, कॉम्प्लेक्स नंबर। तो इतना जो ये पार्ट है, जो ये कलर किया गया है, जो ये बाउंड्री है पूरी, ये पूरा का पूरा क्या है, ये पूरा का पूरा है complex numbers. Prime number, composite number, even number, odd number, ये सब नेचुरल नंबर्स के ही पार्ट हैं, नेचुरल नंबर्स के अंदर आते हैं। नेचुरल नंबर्स, इसके बाद होल नंबर्स, मतलब आप बेसिकली समझिए होल नंबर्स के अंदर आएगा नेचुरल नंबर्स, नेचुरल नंबर्स के अंदर ये सारे नंबर्स आएंगे, prime number, composite number, even number, odd number. Integers के अंदर आ जाएगा होल नंबर, ठीक है, और रेशनल नंबर्स के आ जाएगा आपका इंटीजर। रेशनल नंबर और अगर हम इरेशनल नंबर्स दोनों को मिला दें तो पूरा क्या बन जाएगा हमारा, रियल नंबर्स, या जिसे हम बोलते हैं Number System, और इसको डिनोट किया जाता है कैपिटल आर से। अब बात कर लेते हैं, ये एक्सपोनेंट के रूल्स हैं जो आपको चाहिए, जो आपको आगे आने वाले एग्जाम में काम आ सकते हैं, तो आप एक बार इनको भी देख सकते हैं, इनको भी पढ़ लीजिए। प्रोडक्ट रूल क्या होता है, a to the power m into a to the power n, sorry this is n, तो ये क्या हो जाएगा, पावर्स ऐड हो जाती हैं, a to the power m plus n, divide करेंगे a to the power m divided by a to the power n, तो ये क्या हो जाएगा, a to the power m minus n. अब देखिए इनके नाम भी आना ज़रूरी है। प्रोडक्ट रूल इसे बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, quotient rule, power of a power rule, एक पावर उसके ऊपर एक power, a to the power m की whole power n, this is known as, या जिसे हम इस तरह से लिख सकते हैं ए की power m into n, a की पावर एम इंटू एन। अब ये देखिए power of a product rule, देखिए दो नंबर्स का प्रोडक्ट है, उसकी पावर है, तो क्या हो जाएगी, अलग अलग नंबर्स में बढ़ जाएगी। ए बी का होल पावर एम है, ए की पावर एम, बी की power m. Power of a quotient rule, देखिए ये जो ऊपर आपका प्रोडक्ट रूल था उसकी पावर है, और उसके बाद क्वोशेंट रूल था और उसकी पावर है। ए बाई बी की होल पावर एम, ए की power m divided by B की पावर एम। बहुत सिंपल्स हैं, आप सबको पता होगा जीरो एक्सपोनेंट रूल। अब अगर आपसे पूछ ले जीरो एक्सपोनेंट रूल क्या होता है, आप कहेंगे ये क्या होता है, हमने तो सुना ही नहीं जीरो एक्सपोनेंट रूल क्या होता है। लेकिन ये जरूर सुना होगा ए की पावर जीरो वन होती है, लेकिन नाम नहीं, इसलिए एटलीस्ट आपको ये भी पता होना चाहिए इसको बोलते क्या है भाई। Zero exponent rule, a to the power zero is equal to one. Negative exponent rule, a to the power minus m को हम कैसे लिख सकते हैं, one upon a to the power m. Fractional exponent rule, a to the power m by n को हम कैसे लिख सकते हैं, देखिए जो भी पावर ऊपर रहेगी, अब देखिए सिंपल है, इसको कैसे लिखा जाता है भाई, ए की पावर वन बाई एन है, या ए की पावर मान लीजिए सिंपल वन बाई टू है, इसको आप कैसे लिखते हो, स्क्वायर रूट ऑफ ए लिखते हो ना, ये पावर क्या हो जाती है, वन बाई टू ही तो होती है। तो अब देखिए वन बाई टू का मतलब क्या है, ये स्क्वायर रूट, यानी कि ये अब क्या कह रहा है, ए की पावर वन बाई एन, एक ये साइन लगाइए, ए लिखिए, यहाँ पे एन लिख दिए। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, ए की पावर एम है, तो भैया ए की पावर एम यहाँ भी लिख गई, बस सिंपल है, वही लिखा गया है ए की पावर एम बाई एन, यानी कि ए की पावर एम का nth power, that is a की पावर एम बाई एन। ये सारे एक्सपोनेंट के रूल्स थे। पूरा I hope number system आपको समझ में आ गया होगा। आप जो है अब कुछ मत करिएगा, जितना पढ़ाया बस एक बार इसको रिवाइज कर लीजिएगा। आपके हर एग्जाम में ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एक दो नंबर के क्वेश्चन किसी भी एग्जाम को आप ले लीजिए, एक दो नंबर के क्वेश्चन पूछ ही ले जाते हैं और इस तरह से पूछेगा कि आप कहेगा ये क्या पूछ लिया पता ही नहीं है। अब लेकिन वीडियो देखने के बाद आप कहेंगे उससे तुम कुछ भी पूछो हम आंसर करेंगे। I hope आपको अच्छा लगा होगा। जल्दी मिलेंगे एक और नए लेक्चर के साथ, that is set theory. So thank you very much and thank you for watching. और पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाकी कोई क्वेरी है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much.